नमस्कार, next ias Hindi में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे समाचारों में रहे चर्चित स्थलों पर, या यूं कहें प्लेसेस इन द न्यूज। साथियों, ये अंक यूपीएससी के पूर्व में आए हुए प्रश्नों यानी पीवाईक्यू का रिव्यू करने के बाद आपकी प्री परीक्षा 2024 को ध्यान में रखते हुए बेहद महत्वपूर्ण होगा। अब आपको सबसे पहले यूपीएससी के पीवाईक्यू से रूबरू करवाते हैं। ये 2023 में क्वेश्चन पूछा था यूपीएससी ने प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में अपने पेयर वाला क्वेश्चन था। साथियों, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। प्रायः समाचारों में उल्लेखित होने वाले क्षेत्र है एक तरफ left hand side, right side में समाचारों में होने का कारण क्या था, इसी को ध्यान में रखकर ये सीरीज आपके लिए शुरू की जा रही है। पहला पेयर है उत्तरी कीबू और इटूरी। उत्तरी कीबू और इटूरी के सामने अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच युद्ध लिखा है। इसका इससे कोई संबंध नहीं था, गलत है, क्योंकि किबू और इटूरी कांगो गणराज्य से संबंधित हैं। कांगो गणराज्य और रवांडा के बीच वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में 1994 में युद्ध शुरू हुआ, जिससे 8 लाख से अधिक रवांडा के तुत्सी और हुतस लोगों का नरसंहार कर दिया गया। तो पहला पेयर गलत है साथियों। दूसरे पेयर की बात करते हैं नागोर्नो कराबाख। आप जानते हैं नागोर्नो कराबाख सितंबर 2020 में न्यूज में था और यूपीएससी ने 2023 की परीक्षा में ये प्रश्न रख दिया। नागोर्नो कराबाख दक्षिण पश्चिम अजरबैजान का ये क्षेत्र है। अगर इससे मैच कराते हैं तो ये सही होता। मोजाम्बिक और उपलब्ध गलत कथन है। नागोर्नो कराबाख विवादित क्षेत्र को लेकर 27 सितंबर 2020 को अर्मेनिया और अजरबैजान के क्षेत्र के बीच पुनः संघर्ष शुरू हो गया था, जो कि वर्ष 1990 के दशक के बाद सबसे घातक था, इसलिए चर्चा में था। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछ लिया। तीसरे पेयर की बात कर लेते हैं, खेरासान और जपोरजिया। खेरासान और जपोरजिया यूक्रेन से संबंधित हैं, जो यूक्रेन और रूस के बीच विवादित क्षेत्र है। इजराइल और लेबनान तो गलत हो जाएगा कथन। नवंबर 11 2022 को न्यूज आती है और मई महीने में जब यूपीएससी की परीक्षा होती है 2023 में, वहां पे ये प्रश्न बन जाता है। देख रहे हैं कैसे चर्चित स्थल से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे कोई भी मैच नहीं करेगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोई नहीं। रियो डी जेनेरियो न्यूज में था, क्यों था? रियो डी जेनेरियो में डेंगू स्वास्थ्य आपातकाल Health Emergency की घोषणा की गई। अब रियो डी जनेरियो के विषय में और थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। रियो डी जेनेरियो ब्राजील का एक शहर है। इसका आकार पहाड़ों और समुद्र के संपर्क से बना है। यह गुआनाबारा खाड़ी और अटलांटिक महासागर के बीच जलोढ़ मैदान के संकीर्ण पट्टी में स्थित है। इसे दुनिया के सबसे खूबसूरत और दिलचस्प शहरी केंद्रों में से एक के रूप में व्यापक रूप से मान्यता प्राप्त है। आप जानते हैं रियो डी जेनेरियो ब्राजील का शहर है, दूसरा सबसे पॉपुलर लोकप्रिय शहर है साओ पाउलो के बाद। जैसे भारत का अगर बात करें, नई दिल्ली के बाद दूसरा सबसे लोकप्रिय शहर मुंबई है, वैसे ही दक्षिण अमेरिका में ब्राजील देश है, उसका ये दूसरा सबसे लोकप्रिय शहर है रियो डी जेनेरियो। अब आइए लगे हाथ ब्राजील की भी चर्चा कर लेते हैं। ब्राजील दक्षिण अमेरिका का एक देश है। यह दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा देश है। ये रही ब्राजील का पूरा मैप रहा है, ये देख रहे हैं आप। यह चिली और इक्वाडोर को छोड़कर, आप चिली को आप देख रहे हैं, अगर आप चिली की लोकेशन देखेंगे ये वाला एरिया होता है, और इक्वाडोर यहाँ पे इसकी लोकेशन है। इसको छोड़कर साउथ अमेरिका के प्रत्येक देश से इसकी सीमा लगती है। नॉर्थ में कोलंबिया आप देख रहे हैं, नॉर्थ में कोलंबिया से टच करता है, फिर वेनेजुएला से करता है, गुयाना सुरीनाम से करता है और फ्रेंच गुयाना से। यहीं पे फ्रांस की स्पेस एजेंसी कायरो है, या कई जगह उसको बोलते हैं कोरू। उत्तर पश्चिम की बात करें तो ये पेरू से टच करता है और बोलिविया से टच करता है उत्तर पश्चिम में ही, और पश्चिम में अर्जेंटीना से करता है और पराग्वे से करता है, दक्षिण पश्चिम में उरुग्वे से करता है और दक्षिण में अटलांटिक महासागर से घिरा हुआ। यह आपका अटलांटिक महासागर है। साथियों बात कर लेते हैं ईरान के ऊपर। ईरान भी चर्चा में था समाचार में। ईरान ने भारतीयों और कई अन्य देशों के नागरिकों के लिए अधिकतम पंद्रह दिनों के प्रवास के लिए वीजा मुक्त यात्रा की घोषणा की। ये रहा ईरान का मैप। ईरान उत्तर में अजरबैजान, आप अजरबैजान को देख रहे हैं, अर्मेनिया और तुर्कमेनिस्तान से लगता है और कैस्पियन सागर से भी उत्तर में लगता है। पूरब में पाकिस्तान, अफगानिस्तान पूरब में लगता है और दक्षिण में आपकी ये फारस की खाड़ी है और ओमान की खाड़ी, ये पूरा मैप में दिख नहीं पाया है। और पश्चिम में तुर्की, आप इसकी देख रहे हैं, पश्चिम में है इसकी लोकेशन, और इराक से पश्चिम में घिरा हुआ है ये पूरा ईरान। एक मैप के माध्यम से फिजिकल फिजिकल ज्योग्राफी को और दिखाना चाहेंगे ईरान की, विशेष करके उसकी माउंट रेंज को। ये है ईरान की एक माउंट रेंज है अल्बुर्ज पर्वतमाला, ये देख रहे हैं, और जैग्रेस, जैग्रोस भी बोलते हैं और कई जगह जैग्रोस पर्वतमाला। अगर बात करें कि ईरान का हाईएस्ट पीक क्या है, माउंट दम, माउंट दमबंद है। यहीं पे हाईएस्ट पीक ईरान का है Mount Damavand, highest peak of Iran. और यहाँ की फेमस नदी है कारून है, और यहाँ पे एक फेमस झील है ईरान की, उर्मिया झील। साथियों चर्चित स्थल अंक को आज यहीं पर समाप्त करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट अंक में कुछ और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ, कुछ और महत्वपूर्ण स्थलों के साथ। तब तक जुड़े रहिए next ias Hindi के साथ। धन्यवाद।